Hello friends, welcome to Hariti Study Hub. तो आज का जो हमारा टॉपिक है A S P dot net के अंदर वो है कैसे हमने DragPanel Extender को यूज़ करना है जो कि हमारे पास एजेक्स की टूल किट में अवेलेबल है। तो काफ़ी एक सिंपल कंट्रोल है, इसकी हेल्प के साथ हम किसी भी कंट्रोल के ऊपर इसको अप्लाई करने के बाद उसे ड्रैग कर सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर कहीं भी। तो चलिए, ये मेरे पास एक रनिंग एग्जांपल है, पहले मैं इसकी आपको वर्किंग बता देता हूँ, उससे आपको बड़े ही स्पष्ट तरीके से पता चल जाएगा कि ये जो DragPanel Extender है इसका काम क्या है। तो जो ड्रैगिंग वाली फैसिलिटी है वो ये प्रोवाइड करता है। तो आप देख सकते हैं जो ये येलो कलर का बॉक्स है ये बेसिकली एक पैनल है, इसके ऊपर मैंने DragPanel Extender को जो है अप्लाई किया हुआ है और इसकी एक प्रॉपर्टी होती है ड्रैग हैंडल। तो ड्रैग हैंडल बेसिकली वो वाला कंट्रोल है जिसके ऊपर क्लिक करने के बाद इस पैनल को हम ड्रैग कर सकते हैं। तो वो मैंने इस लेबल के ऊपर अप्लाई किया हुआ है जिसके अंदर मैंने लिखा है drag panel by click with mouse button. तो यहाँ पे कर्सर लेके यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ये मेरा जो पैनल है ये ड्रैग हो रहा है और अगर मैं कहीं पर भी माउस को बटन को छोड़ देता हूँ तो ये वापस अपनी जगह पे चला जाता है। तो बस यही इसकी फंक्शनैलिटी है कि आप किसी भी कंट्रोल के ऊपर अप्लाई करने के बाद उस कंट्रोल को जो है ड्रैग कर सकते हैं इस तरीके से स्क्रीन के ऊपर कहीं भी। तो चलिए, ये आज का टॉपिक है हमारा, तो इसको कैसे हमने यूज़ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, तो इस पूरे प्रोजेक्ट को क्लोज़ कर देते हैं और चलिए यहाँ से एक नए प्रोजेक्ट से इसकी शुरुआत करते हैं, वेबसाइट, और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे विजुअल सी शार्प, यहाँ से A S P dot net empty website और यहाँ पे जो वेब लोकेशन है वो प्रोवाइड करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे अपने फोल्डर का नेम मैं लिख देता हूँ A S P dot net Ajax और क्लिक कर देता हूँ ओके के ऊपर। तो अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट फ्रेंड्स, मेरा जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है सोल्यूशन एक्सप्लोरर के अंदर। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे माउस की हेल्प के साथ ऐड न्यू आइटम और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे वेब फॉर्म। आप चाहें तो यहाँ पे वेब फॉर्म का नेम असाइन कर सकते हैं, मगर मैं डिफ़ॉल्ट नेम ही रहने देता हूँ और इसको ऐड कर देता हूँ अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो अब आप देख सकते हैं मेरे पास जो है नया ब्लैंक वेब फॉर्म आ चुका है। तो इसके डिज़ाइन के अंदर जाके सबसे पहले डिज़ाइनिंग वाला पार्ट है वो कंप्लीट कर लेते हैं और यहाँ पे टूल बॉक्स में सबसे पहला कंट्रोल जो मैं यूज़ करूँगा वो है लेबल कंट्रोल। तो यहाँ पे लेबल के ऊपर डबल क्लिक करते हैं और लेबल आप देख सकते हैं वेब फॉर्म के ऊपर आ चुका है। अब हम उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी के अंदर लिखेंगे Hariti Study Hub. तो ये जस्ट चैनल की प्रमोशन के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंगली जो है टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स Students, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरीके के जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं वो डेली अपलोड होते रहते हैं इस चैनल के ऊपर। तो काफ़ी आपको एक हेल्प मिलेगी, एक्स्ट्रा हेल्प मिलेगी प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में, जिससे आपके जो टॉपिक के कंसेप्ट के टॉपिक या कंसेप्ट कह सकते हो वो काफ़ी इम्प्रूव होंगे, नॉलेज आपकी जो है काफ़ी इंक्रीज़ होगी और आपको एक नॉलेज शेयरिंग का जो है एक चांस मिलेगा। आप मेरे साथ जो आइडियाज़ है अपने वो भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे एक और लेबल इंसर्ट करते हैं, उसके अंदर अपनी जो प्रोजेक्ट का हेडिंग है वो लिखते हैं use drag panel using Ajax toolkit A S P dot net और सी शार्प। तो बेसिकली जो ड्रैग पैनल है वो हमें एजेक्स की टूल किट में अवेलेबल होता है। तो अगर आपको नहीं पता कि एजेक्स की टूल किट को कैसे इंस्टॉल करते हैं तो हमारे चैनल के ऊपर एक सिंपल सा वीडियो ट्यूटोरियल अपलोड हुआ है पहले ही भी, जिससे आप सीख सकते हैं कैसे आप एजेक्स की टूल किट को डाउनलोड कर सकते हैं और बड़े इजी वे के साथ जो है इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने पीसी के अंदर। तो चलिए यहाँ पे हमने एजेक्स की टेक्नोलॉजी को यूज़ करना है, तो आपको पता ही है। तो जब भी हमने एजेक्स की टूल किट एजेक्स को यूज़ करना है तो सबसे पहला जो कंट्रोल है वेबसाइट के ऊपर जो हम यूज़ करेंगे एजेक्स के रिलेटेड वो है स्क्रिप्ट मैनेजर। तो चलिए यहाँ से इसको डबल क्लिक करके अपने वेब फॉर्म के ऊपर इंसर्ट करते हैं। अब हम यहाँ पे एक लेबल को यूज़ करेंगे as a drag handle use करने के लिए, किसी भी पैनल को ड्रैग करने के लिए। तो यहाँ पे लेबल मैंने इंसर्ट किया और लेबल के ऊपर मैं लिख देता हूँ drag panel by clicking here with mouse button. तो चलिए अब यहाँ पे हमने लेबल इंसर्ट कर दिया है। अब हम यहाँ पे टूल बॉक्स में से एक पैनल को इंसर्ट करेंगे। तो ये मेरे पास पैनल भी जो है वो आ चुका है। तो इसको मैं थोड़ा सा रिसाइज कर देता हूँ और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो येलो कर देते हैं।
यहाँ से येलो कर देते हैं इसका बैकग्राउंड कलर। अब हम यहाँ पे एक इमेज कंट्रोल को यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे एक इमेज को इंसर्ट कर देते हैं। यहाँ पे मैंने इमेज को इंसर्ट कर दिया है इमेज कंट्रोल को। अब हम यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट का जो सोल्यूशन एक्सप्लोरर है उसके अंदर राइट क्लिक करेंगे और ऐड करेंगे किसी भी एक इमेज को जो हमारे पीसी के ऊपर पड़ी हुई है। तो यहाँ पे मैंने इमेज को डाउनलोड करके रखा हुआ है। यहाँ से सिलेक्ट करेंगे ऑल फाइल्स और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे इमेज को। तो अब हम यहाँ पे इमेज को सिलेक्ट करके इसकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर जो इमेज यूआरएल प्रॉपर्टी है और इसके अंदर जो इमेज को बाइंड अप करेंगे, ये थ्री नंबर वाली इमेज थी, इसको ओके करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे पास इमेज आ चुकी है। तो इसको थोड़ा सा रिसाइज कर देते हैं इमेज के अकॉर्डिंगली। और अब मैं यहाँ पे कर्सर से इसके थोड़ा सा स्पेस दे देता हूँ इसके बीच में, और यहाँ पे भी जो मेरा लेबल है उसके अंदर भी जो है थोड़ी सी स्पेस दे देते हैं। तो चलिए अब हमारा जो है डिज़ाइन वाला पार्ट कंप्लीट है। अब हमने जो है इसके ऊपर ड्रैग पैनल अप्लाई करना है इस पैनल के ऊपर। तो यहाँ पे भी हम यूज़ कर सकते हैं ऐड एक्सटेंडर। यहाँ पे टूल बॉक्स में से हमारे पास जो एजेक्स की टूल किट है वो ऑलरेडी इंस्टॉल है फिफ्टीन पॉइंट वन। यहाँ से भी आप जो ड्रैग पैनल है आप देख सकते हैं यहाँ पे DragPanel Extender, इसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल वे यही है कि यहाँ पे क्लिक कीजिए, ऐड एक्सटेंडर पे क्लिक कीजिए और यहाँ से सिलेक्ट कीजिए DragPanel Extender, और जैसे ही ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो एक्सटेंडर है ये हमारे पैनल के ऊपर अप्लाई हो चुका है। अब हमने इसको कॉन्फ़िगर करना है। कॉन्फ़िगर कैसे करना है, सोर्स के अंदर जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास DragPanel Extender आ चुका है। अब हमने यहाँ पे जो ड्रैग हैंडल आईडी है उसके अंदर लिखना है लेबल, जो लेबल हमारे पास ये वाला लेबल है इसकी आईडी है लेबल थ्री। तो यहाँ पे हम लिखेंगे लेबल थ्री, क्योंकि ड्रैग हैंडल पे क्लिक करने के बाद ही हम पैनल को जो है ड्रैग कर पाएंगे। और टारगेट कंट्रोल आईडी में हमने पैनल वन ऑलरेडी लिखा हुआ है क्योंकि हमने ऐड एक्सटेंडर जो है पैनल के साथ ही अटैच किया है। तो अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट फ्रेंड्स हमारा जो प्रोजेक्ट है प्रॉपरली कॉन्फ़िगर हो चुका है। दो ही इसकी प्रॉपर्टीज़ है इंपॉर्टेंट, एक है ड्रैग हैंडल आईडी और एक है टारगेट कंट्रोल आईडी। तो चलिए अब प्रोजेक्ट को रन करके देखते हैं एक बार। तो अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट फ्रेंड्स मेरा जो प्रोजेक्ट है वो रन हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम माउस को लेके जाएंगे ड्रैग पैनल जिसके ऊपर टेक्स्ट लिखा हुआ है, और जैसे ही माउस की हेल्प के साथ इसको ड्रैग करेंगे आप देख सकते हैं मेरी जो इमेज है वो स्क्रीन के ऊपर कहीं भी मैं इसको ले जा ले जा सकता हूँ अपने माउस पॉइंटर की हेल्प के साथ। और जैसे ही मैं इसको छोड़ देता हूँ ये अपनी पोजीशन पे आ जाती है।
तो इस तरीके से जो है आप DragPanel Extender को किसी भी कंट्रोल के साथ अटैच कर सकते हैं ड्रैगेबिलिटी उसको प्रोवाइड करने के लिए। तो फ्रेंड्स Students, अगर आपको ये वीडियो समझ में आया है, अंडरस्टैंड कर पाए हैं कि ड्रैग पैनल कैसे वर्क करता है, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप कोई आइडिया मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं या किसी प्रोजेक्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे बाय मेल सेंड कर सकते हैं और या फिर कमेंट के थ्रू भी बता सकते हैं। तो काफ़ी मेल्स मेरे पास पहुंच रही हैं, वन बाय वन मैं सभी का जो रिप्लाई है वो दे पा रहा हूँ, मगर इसमें काफ़ी टाइम लग रहा है। तो प्लीज़ आप पेशेंस रखिए, आपका जो रिस्पॉन्स है आपकी मेल का या आपके कमेंट का जो ज़रूर आएगा। तो तो इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहिए फ्रेंड्स, हमारे साथ सपोर्ट करते रहिए। हम वीडियोस ट्यूटोरियल जो अपलोड करते रहेंगे इस चैनल के ऊपर। तो thanks friends for watching our videos and sharing your ideas with us through email. Thanks friends for watching our videos.